आज हम सिर्फ आलू से एक बहुत ही चटपटी और टेस्टी रेसिपी बनाएंगे। और अगर आपको पिज़्ज़ा, पास्ता, मैगी खाना बहुत पसंद है या फिर स्पाइसी चीज़ें खाना पसंद है तो ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आएगी। तो चलिए आगे बढ़ने से पहले हेलो एवरीवन, मैं हूँ सुमन और आप सबका मेरे चैनल पे स्वागत है। तो चलिए फिर इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले यहाँ मैंने एक बोल में दो medium size के कटे हुए आलू लिए हैं। तो आलूओं का पहले मैंने छिलका उतार लिया, फिर उसको अच्छे से वॉश करने के बाद इस तरीके से छोटे-छोटे पीसेस में उसको कट कर लिया। इससे जब इसको हम स्टीम करेंगे तो ये जल्दी गलेंगे। अब इसे हम क्लिंग रैप के साथ अच्छे से कवर कर देंगे। आप इसकी जगह कोई प्लेट या ढक्कन भी रख सकते हैं। क्लिंग रैप को अच्छे से कवर करने के बाद इसको हम टूथपिक के साथ इस तरीके से इसमें छेद करेंगे ताकि जो इसके अंदर की स्टीम है वो बाहर आ सके। और अब हमें इसको स्टीम करना है, तो इसके लिए यहाँ मैंने पहले से ही कढ़ाई में दो से ढाई गिलास पानी अच्छे से गर्म कर लिया है और उसके अंदर इस तरीके से एक प्लेट रख दी है। आप कोई भी कटोरी वगैरह भी इसके ऊपर रख सकते हैं, बस अपना बोल इसके अंदर रखेंगे और अब इसको हम ढककर मीडियम टू हाई फ्लेम पर छोड़ देंगे।
तो अभी इन आलूओं को स्टीम होते हुए करीबन पंद्रह मिनट हो गई है और ये काफ़ी अच्छे से गल गए हैं। अगर इस स्टेज पे आलू नहीं गलते हैं तो आप उसे पाँच सात मिनट के लिए और स्टीम कर लें। तो आलूओं को हमें बहुत ज़्यादा नहीं गलाना है, सिर्फ इतना गलाना है कि जब हम फोक इसके अंदर डालें तो जो ये आलू है वो बिल्कुल टूटे नहीं। तो आप देख सकते हैं ये जो आलू है बिल्कुल बिखरा नहीं है। तो इसी तरीके से हमें आलू को गलाना है। तो अब ये हल्के से ठंडे हो गए हैं। अब हम एक इस तरह की कटोरी या फिर Potato मैशर लेंगे और इसको अच्छे से मैश करेंगे ताकि इसके अंदर के जो चंक्स हैं वो बिल्कुल ख़त्म हो जाए और ये हमें एक बिल्कुल स्मूथ पेस्ट में मिले। तो आप देख सकते हैं मैंने इसे बिल्कुल अच्छे से मैश कर लिया है और अभी इसके अंदर बिल्कुल भी चंक्स नहीं है। तो अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच दरदरी कुटी हुई काली मिर्च और साथ में आधा चम्मच नमक डालेंगे। ये दोनों ही चीज़ें डालने से Potato मशरूम खाते समय बिल्कुल भी अंदर से फीके नहीं लगेंगे, एक बढ़िया सा उनमें टेस्ट आएगा। और अब इसको एक बार हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद यहाँ मैंने लिया है तीन चौथाई cup कॉर्न स्टार्च और अरारोट का आटा। आप इसकी जगह सिर्फ कॉर्नफ्लावर डाल सकते हैं या फिर Potato स्टार्च या चावल का आटा, जो भी आपके पास इन तीनों चारों चीज़ों में से है वो यहाँ आप यूज़ कर सकते हैं। तो एक बार थोड़ा सा आटा हम डालेंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ मैंने एक चौथाई cup पानी लिया है, तो इसको भी हम सारा नहीं डालेंगे, थोड़ा सा डालेंगे और इन तीनों ही चीज़ों को हम अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे। जब आलू के साथ ये सारी चीज़ें मिक्स हो जाएं उसके बाद थोड़ा सा आटा और हम और डालेंगे। तो एकदम से हमें सारा आटा नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके डालना है और थोड़ा-थोड़ा करके ही इसमें हमें पानी डालना है। और इसका हमें बिल्कुल एक स्मूथ आटा तैयार कर लेना है। जैसे हम रोटी बनाने के लिए जो आटा तैयार करते हैं बिल्कुल इसी तरीके से हमने इसका आटा लगाना है। और इस आटे को लगाने के लिए जो हमने एक चौथाई cup पानी लिया था उसमें से डेढ़ टेबलस्पून पानी जो है बच गया है।
तो चलिए फ्रेंड्स, आटा बिल्कुल अच्छे से तैयार हो गया है। अब हम आगे का प्रोसेस करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हमें अपने हाथों को अच्छे से वॉश करना है और इस पर घी, बटर या ऑयल अच्छे से लगाना है ताकि ये जो डो है वो हाथों पे चिपके नहीं। अब इस आटे में से हम नींबू के आकार का थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और इसकी बिल्कुल एक स्मूथ सी लोई बना लेंगे और हल्का सा इसको हम प्रेस करेंगे। प्रेस करने के बाद हम कोई भी बोतल लेंगे और इसके सेंटर में इसको रखकर हल्का सा प्रेस करेंगे। तो आप देखेंगे ये बिल्कुल मशरूम की शेप में आ जाएगा। तो इसी तरीके से हम सारे जो आटा है उसके Potato मशरूम तैयार कर लेंगे। अगर बीच में इन्हें बनाते समय आपको लगे कि आटा जो है हाथों पे बार बार चिपक रहा है तो एक बार हाथों को आप अच्छे से वॉश कर लें और उसके बाद थोड़ा सा घी या ऑयल इस पर लगा लें। और अगर बोतल से अच्छे से शेप नहीं आ रही है तो आप बोतल का जो ये किनारे हैं इन पर भी अच्छे से एक बार ऑयल लगा लें, जिससे इसकी जो शेप है वो बनाने में काफ़ी आसानी होगी।
तो लीजिए फ्रेंड्स, मैंने इसी तरीके से सारे Potato मशरूम तैयार कर लिए हैं और अब इन्हें हमें उबालना है। तो उबालने के लिए यहाँ मैंने पहले से ही तीन से चार गिलास पानी जो है गर्म होने के लिए रख दिया था और ये काफ़ी अच्छे से अभी गर्म भी हो गया है। अब इसके अंदर हम एक चम्मच ऑयल डालेंगे। इसे जो मशरूम है उबलते समय एक दूसरे के साथ नहीं चिपकेंगे। तो अब एक एक करके इसमें हम सारे मशरूम डालते जाएंगे और इन्हें हमें हाई फ्लेम पर तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से बॉयल होने देना है। बीच में अगर आपको ऐसा लगता है कि ये एक दूसरे के साथ चिपके हुए हैं तो आप चम्मच से इस तरीके से इनको अलग कर सकते हैं। तो जैसे जैसे ये पकते जाएंगे आप देखेंगे कि ये हल्के होकर पानी पे इस तरीके से तैरने लगेंगे। ये इंडिकेशन है कि हमारे जो Potato मशरूम है वो अच्छे से पक गए हैं। बस इससे ज़्यादा इसको हमें नहीं पकाना है। अब इन्हें हमें झरनी या छलनी की हेल्प से निकाल लेना है ताकि जो इनका पानी है एक्स्ट्रा वो निकल जाए। और अब इनको हमें ठंडा करना है। जब ये हल्के से ठंडे हो जाएं तो एक बोल में इन्हें हम ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसके अंदर हम डालेंगे एक चौथाई छोटी चम्मच पिसी हुई लाल मिर्च। अगर आप ज़्यादा स्पाइसी खाना पसंद नहीं करते हैं तो लाल मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप यहाँ कम ज़्यादा कर सकते हैं।
तो साथ में ही एक चम्मच हम डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च। ये तीखी नहीं होती है पर इससे कलर काफ़ी अच्छा आता है।
आधा चम्मच नमक ऐड करेंगे या फिर नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। और अब यहाँ मैं ले रही हूँ एक चम्मच सूखा पुदीना। अगर आपके पास है तो आप डाल दें, नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। साथ में ही एक चम्मच डालेंगे सोया सॉस और सोया सॉस का जो टेस्ट है उसको बैलेंस करने के लिए यहाँ मैं डाल रही हूँ एक चम्मच टमाटो केचप। तो अब इसके लिए हम बनाएंगे एक बढ़िया सा तड़का। तो इसके लिए यहाँ मैंने दो टेबलस्पून ऑयल को अच्छे से गर्म कर लिया है। इसके अंदर एक चम्मच राई डालेंगे और इसको अच्छे से चटकने देंगे। और अब इस गर्मा गर्म हमारे तड़के को डालेंगे इसके अंदर और इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारी ये बहुत ही चटपटी सी और बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनकर बिल्कुल तैयार है। अब जब भी आपका चटपटा कुछ खाने का मन हो या फिर मंचूरियन बनाना थोड़ा झमेला लगता हो तो आप इसे ट्राई कर सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगी सबको। तो उम्मीद रखती हूँ आज की जो ये वीडियो है आपको पसंद आई है। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को आप लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और साथ में ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी के साथ।